हेलो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में देखेंगे एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2024-25 की आपकी न्यू बुक है, कक्षा सात, विषय सामाजिक विज्ञान। आज की वीडियो में देखने वाले हैं अध्याय तीन। अध्याय तीन में आपका दिया हुआ है राज्य शासन कैसे काम करता है। पहला क्वेश्चन आता है आपका, विधायकों द्वारा कानून निर्माण संबंधी विषयों पर चर्चा के लिए उपयुक्त स्थान है। आपका उत्तर हो जाएगा विधानसभा। इसके बाद दूसरे में है राज्य में मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। आपको उत्तर में करना है राज्यपाल। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका चौथा में है विधानसभा निर्वाचन में बहुमत प्राप्त दल के विधायक विधायक अपना नेता चुनते हैं जिन्हें कहा जाता है, तो आपको उत्तर में करना है मुख्यमंत्री। पांचवें में समाचार पत्रों एवं अन्य माध्यमों से सरकार के कार्यों व विषयों की चर्चा की जाती है जिसे कहा जाता है, तो आपको उत्तर में करना है सी नंबर प्रेस वार्ता। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है रिक्त स्थानों वाले प्रश्न, तो आपको जो है ए में भरना है जनता, बी में भरना है आपको राज्यपाल, सी में भरना है आपको विधानसभा सदस्य, डी में भरना है आपको विधानसभा और ई में भरना है आपको कानून। आप इस तरह भर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सात में है गठबंधन सरकार किसे कहते हैं। आपको उत्तर में करना है गठबंधन सरकार का मतलब होता है जब कोई पार्टी बहुमत में नहीं आ पाती है तो उसे दूसरी पार्टी अपना समर्थन देती है और वह सरकार बनने लायक हो जाती है, उसे ही गठबंधन सरकार कहते हैं। नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक आठ। आठ में है वॉलपेपर परियोजना क्या है। आपको उत्तर में करना है वॉलपेपर परियोजना एक मज़ेदार गतिविधि है जिसके माध्यम से रुचि के किसी विषय पर शोध किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक नौवां। नौवां में निर्वाचन क्षेत्र से क्या आशय है। आपको उत्तर में करना है निर्वाचन क्षेत्र किसी क्षेत्र के चुनाव में एक सीट निर्वाचित करने वाली क्षेत्र इकाई होती है। हर निर्वाचन क्षेत्र से जनता एक प्रतिनिधि चुनती है जो विधानसभा का सदस्य यानी विधायक बन जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक दस। प्रश्न क्रमांक दस में है एक विधायक मंत्री या मुख्यमंत्री कैसे बनते हैं, प्रक्रिया लिखिए। आपको उत्तर में करना है विधानसभा चुनाव में आम जनता द्वारा विधायक का चुनाव किया जाता है। बहुमत प्राप्त दल के सभी विधायक मिलकर मुख्यमंत्री का चुनाव करते हैं। इसके बाद मुख्यमंत्री मंत्रियों का चयन करता है। चुनाव के बाद राज्य का राज्यपाल मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक ग्यारह। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में है लोकतंत्र में जनता अपना विरोध किन किन माध्यमों से कर सकती है। आपको उत्तर में करना है लोकतंत्र में जनता अपना विरोध अखबारों, टीवी चैनलों, संगठनों, हड़ताल और सभाएं आयोजित करके आयोजित करके आदि माध्यमों से कर सकती है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक बारह। बारह में है प्रेस वार्ता क्यों की जाती है। आपको उत्तर में करना है प्रेस वार्ता मुख्य उद्देश्य सरकार के किसी विभाग द्वारा जो कि नीतियां या निर्णय लागू किए जा रहे हैं उन्हें नीतियों और निर्णय उन्हें नीतियों और निर्णय के बारे में आम जनता को जानकारी देना होता है। प्रेस वार्ता में सरकार अपनी कार्यनीति की जानकारियाँ अखबारों, टेलीविज़न के माध्यम से जनता तक पहुँचाती हैं। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक तेरह। तेरह में है बहुमत से क्या आशा है। आपको उत्तर में करना है, जिस राजनीतिक दल के विधायक आधे से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में जीत जाते हैं, राज्य में उस दल को बहुमत माना जाता है, जिसे बहुमत कहा जाता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक चौदह। प्रश्न क्रमांक चौदह में है, राज्य में किसी भी विषय पर कानून बनाने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है। आपको उत्तर में करना है, राज्य में किसी भी विषय पर कानून बनाने का कार्य राज्य की विधायिका द्वारा किया जाता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक पंद्रह। पंद्रह में है, सरकारी विभागों द्वारा जो भी कार्य किए जाते हैं उन्हें किसकी स्वीकृति लेनी पड़ती है। उत्तर में करना है, सरकारी विभागों द्वारा जो भी कार्य किया जाता है उसे विधायिका द्वारा अनुमोदित अनुमोदित या स्वीकृत कराया जाता है। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक सोलह। सोलह में है, अपने क्षेत्र की समस्याओं के बारे में लिखिए, आप किस प्रकार उन्हें हल कर सकते हैं, हल कर हल कर सकते हैं, उस पर अपने सुझाव लिखिए। तो आपको उत्तर में करना है, हमारे क्षेत्र में हमें अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे स्वास्थ्य समस्या, जल समस्या, सड़क समस्या, बिजली समस्या, राशन समस्या आदि अनेक समस्याएँ हमारे क्षेत्र में होती हैं। हम इन सभी समस्याओं को हमारे प्रतिनिधि प्रतिनिधि विधायक महोदय के माध्यम से हल कर सकते हैं। विधायक इन समस्याओं को विधानसभा में रखकर हल रखकर हल करा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक सत्रह। सत्रह में है, नीचे दी गई तालिका को पूर्ण कीजिए। तो आपको लिखना है, पहले में जैसे लिखा है विभाग का नाम, उनके कार्यों के दो दो उदाहरण। तो विभाग के नाम में है स्कूल शिक्षा विभाग, आपको लिखना है कल्याणकारी कार्यक्रम चलाना। दूसरा है स्कूल शिक्षा को बढ़ावा देना। दूसरा पॉइंट है कृषि विभाग, कृषि विभाग में लिखना है खेती को बढ़ावा देना, किसानों को लाभ देना। इसके बाद आता है आपका स्वास्थ्य विभाग। स्वास्थ्य विभाग में आपको लिखना है बीमारी की रोकथाम और उपचार करना, और दूसरा है स्वास्थ्य के लिए सलाह देना। इसके बाद आता है आपका तीसरा आपको करना है, ये था आपका लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।